जैसे कि हम जानते हैं कि गूगल पर हम कीवर्ड रिसर्च कर सकते हैं और उस टूल का नाम है गूगल कीवर्ड प्लैनर टूल लेकिन ये टूल असल में गूगल आड्स का एक हिस्सा है और हम गूगल आड्स के ओपर अकाउंट बनाएंगे और इस वीडियो में मैं चाहूंगा कि वैं आपको वो तरीका बताओं कि आप किस तरह से वो अकाउंट बना सकते हैं और उसके लिए हमें क्या क्या चाहिए तो गूगल आड्स अकाउंट बनाने के लिए हमें वहाई जी मेल का अकाउंट चाहिए अगर आपका Gmail का अकाउंट नहीं है तो आप Gmail का अकाउंट बना ले और उसके बाद आप follow करें कि आप कैसे Google Ads अकाउंट बना सकते हैं और इसके बाद हम discuss करेंगे कि इसको use कैसे करना है आईए देखते हैं सबसे पहले आपको Gmail में login करना है आप अपने Gmail अकाउंट में login कर ले उसके बाद ये website विजिट करें जो कि Google Ads की website है तो आप लिखेंगे ads.google.com तो मैं type करता हूँ ads.google.com और मैं enter press करूँगा तो Google Ads की website खुल जाएगी तो याद लिखेंगे अगर आपने first time Google Ads की website खोली है तो शायद आपको login करना पड़े अगर आपको ये login करना पड़ेगा तो आप top right में देखेंगे कि वहाँ sign in का button होगा जब आप sign in कर लेंगे और अगर आप Gmail में पहले से logged in है तो आपको ये screen नजर आएगी इस screen में एक खास बात है आपने वो उसका खास ख्याल रखना है वो ख्याल ये कि अगर यहाँ पर आपने ये step skip नहीं किया तो आपको Google एक campaign mode में ले जाएगा जिसमें आपको एक पूरी campaign बनानी होगी और ultimately Google आपसे कहेगा कि एक credit card से आप sign up करें तो हमें उस चीज को avoid करने के लिए हमें ये step skip करना है और इसमें अगर आप देखेंगे तो ये blue line आपको नजर आ रही है जिसमें लिखा हुआ है skip the guidance step तो ये guidance step आपने skip करना है ताके हम उस मसले से बात जाएं जिसमें हमें credit card डालना पड़े तो हम बगार credit card डाले इसके account बनाने की कोशिश करेंगा तो मैं प्रेस करता हूँ skip the guidance step जैसी मैं ये प्रेस करूँगा Google मुझे एक page पर ले जाएगा जहां पर वो मुझे currency और मेरा country पूछेगा तो इस page पर आपको Google को verify करना है कि आप आया उसी email से sign up करना चाहते है Google Ads account में जो आपने Gmail पर रखा है उसके बाद अपना country बताएंगे जो कि आप most primarily पाकिस्तान रखना चाहेंगे और फिक currency बताएंगे तो याद रखिएगा currency और country ये दोनों चीज़ें बाद में change नहीं हो सकती तो अगर आप Google Ads को बाद में यूज़ करना चाहेंगे तो आपका वो country और वो currency आपके साथ चलेगी और जिस currency में आपका account होगा अगर आप वो यूज़ करते हैं बाद में तो आपको उसी currency में आपको pay करना पड़ेगा तो फिलहाल मैं Pakistan और Pakistani rupees as a currency लेके आगे चलूँगा इसको save and continue करते हैं तो जैसे ही मैं इसको save and continue करूँगा तो Google मेरा account बना देगा जो कि AdWords account कहलाएगा तो Google AdWords और Google Ads में difference यह है कि Google Ads का पहले नाम Google AdWords था तो अक्सल लोग इसको AdWords से ही जानते हैं लेकिन Google Ads और Google AdWords दोनों एक ही बात है अगर आप AdWords.Google.com भी open करेंगे तो आप बिलाखिर Ads.Google.com पर ही redirect हो जाएंगे तो इसमें कोई बुराई नहीं है कि अगर आप इसको AdWords भी कहें लेकिन आप उसका वो पराना नाम है आपका अब इसका नया नाम Google Ads है In the meantime मेरा अकाउंट बन चुका है जब आपको ये स्क्रीन नजर आ जाए इसका मतलब ये है कि आपका अकाउंट बन चुका है और अब आप इस अकाउंट को यूज़ कर सकते हैं